गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए आज के the Hindu editorial vocabulary की शुरुआत करते हैं। आज का जो पहला एडिटोरियल दिया गया The Hindu का, उसका हेडिंग है small doses on the second COVID nineteen wave and the stimulus. पहला जो एडिटोरियल दिया गया है ये कोविड नाइन्टीन के बारे में दिया गया है। सरकार ने कुछ एक अभी राहत पैकेज की घोषणा की है कोविड नाइन्टीन की सेकेंड वेव से लड़ने के लिए। उससे जो प्रभावित लोग हैं उनके लिए कोविड ये जो घोषणा की गई है राहत पैकेज की, उसके बारे में बातें कही गई हैं कि किस तरह से लोन, लोन देने संबंधी बातें भी कही गई हैं और किस तरह से इकोनॉमी की जो इकोनॉमी को जो है बूस्टअप किया जाएगा उसके बारे में भी बातें कही गई हैं। तो आप एडिटोरियल पढ़ सकते हैं, इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है। पहला जो वर्ड है आज का वो है स्टिमुलस। स्टिमुलस वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। स्टिमुलस का मतलब होता है किसी भी काम को बढ़ावा देना, एनकरेज करना, किसी चीज़ को प्रोत्साहन देना या उकसाना या भड़काना किसी चीज़ को। उस कंटेक्स्ट में भी इस वर्ड का यूज हो जाएगा स्टिमुलस का। A stimulus is something that encourages activity in people or things, that is called stimulus. Synonyms आप देख, देख सकते हैं, inventive, spur, inducement, encouragement. Inventive, spur, inducement और encouragement. Antonyms है deterrent, hindrance, block और disincentive. Deterrent, hindrance, block और disincentive. Example आप देख सकते हैं, interest rates could fall soon and be a stimulus to the US economy. क्यों, जो इंटरेस्ट रेट्स है अगर उसमें कमी आती है तो वो interest rates could fall soon, जो इंटरेस्ट से ब्याज में अगर कटौती होती है तो वो एक अच्छी बात होगी बढ़ोतरी के लिए। किसकी बढ़ोतरी के लिए? यूएस इकोनॉमी की बढ़ोतरी के लिए, उसकी आ, मतलब उसमें वृद्धि होने के लिए, जो उस वहाँ की अर्थव्यवस्था है यूएस की। अगला हमारा शब्द है स्टर। स्टर वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। स्टर का मतलब होता है किसी भी चीज में हलचल होना, मतलब चेंजेस होना, डेवलपमेंट होना, खासकर हिलना डुलना, हलचल होना, बदलाव होना किसी तरह का, उसे बोला जाएगा stir. If you do not stir from a place you do not move from it. Stir का यूज हुआ है एडिटोरियल में, इकोनॉमी की सेंस में ही हुआ है, क्योंकि वो जस की तस है, उसमें कोई किसी तरह का कोई डेवलपमेंट नहीं हुई है। उस कंटेक्स्ट में इस वर्ड का यूज हुआ है स्टर का। सिनोनिम्स आप देख लीजिए, मूव, स्टिमुलेट, राउज और एक्साइट। मूव, स्टिमुलेट, राउज और एक्साइट। एंटोनिम्स है काम, डिस्करेज, पीस और क्वाइट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, she had, she had not stirred from the house that evening, कि उस शाम को वो अपने घर से बाहर नहीं निकली या हिली डुली नहीं, अपने घर से बाहर वो नहीं निकली। अगला हमारा शब्द है अबिस्मल। अबिस्मल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अबिस्मल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो कि बहुत बुरी अवस्था में हो, बहुत खराब अवस्था में होना, उसे बोला जाता है abysmal. If you describe a situation or the condition of something as abysmal, you think that it is very bad or poor in quality.
That is called abysmal. Synonyms आप देख सकते हैं ऑफुल, ड्रेडफुल, अपॉलिंग और टेरिबल। ऑफुल, ड्रेडफुल, अपॉलिंग और टेरिबल। एंटोनिम्स है ब्यूटीफुल, गुड, वंडरफुल और नाइस। ब्यूटीफुल, गुड, वंडरफुल और नाइस इसके एंटोनिम्स हैं अबिस्मल वर्ड के। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं Virat Kohli and team set abysmal record after loss in Perth test. कि विराट कोहली की टीम और उनकी टीम ने क्या किया, पर्थ टेस्ट वो हार गए तो उन्होंने बहुत बुरी, मतलब वो क्या करिए, बहुत गंदा, बहुत बुरा रिकॉर्ड उन्होंने एक बना लिया पर्थ टेस्ट हार कर। अगला हमारा शब्द है रैंप अप। रैंप अप वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। रैंप अप का मतलब होता है किसी भी चीज में बड़ी तेजी के साथ वृद्धि होना, बढ़ोतरी होना, उसे बोला जाएगा ramp up. To increase और cause to increase is called ramp up. Synonyms आप देख सकते हैं बिल्ड, इंक्रीज, वर्कअप और एक्रीशन। बिल्ड, इंक्रीज, वर्कअप और एक्रीशन इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है वेट, अबेट, अब्रिज और ब्लॉक। एग्जाम्पल देख लीजिए, the foreign trade is ramping up, कि जो फॉरेन ट्रेड है, विदेशी जो व्यापार है, उसमें बढ़ोतरी हो रही है, तेजी के साथ वो बढ़ रहा है। अगला हमारा शब्द है पीडियाट्रिक। पीडियाट्रिक वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। पीडियाट्रिक का मतलब होता है बच्चों के रोग से संबंधित या बच्चों की रोग, मतलब उनकी चिकित्सा संबंधी जो भी चीजें होती है, बच्चों से चिकित्सा संबंधित किसी भी चीज की बात हो रही है, that is called paediatric. Of और relating to the medical care of children, that is called paediatric. Synonyms आप देख लीजिए, सिनोनिम्स ही इसके देख लीजिए, इन्फेंटाइन और पीडियाट्रिशियन, मतलब पीडियाट्रिशियन वो चिकित्सक होते हैं जो बाल विशेषज्ञ, बाल रोग विशेषज्ञ होते हैं, उन्हें बोला जाता है पीडियाट्रिशियन। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, he completed his paediatric residency at Stanford University Hospital, कि उसने कंप्लीट की अपनी जो पीडियाट्रिक, पीडियाट्रिक रेजिडेंसी थी, उन्होंने कहाँ कंप्लीट की, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में उन्होंने कंप्लीट की। अगला हमारा शब्द है वनरेबल। वनरेबल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। वनरेबल का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति, ऐसी कोई बात जो बेहद, जिसे इजीली हर्ट किया जा सके, बेहद कमजोर होना, दुर्बल होना, असुरक्षित होना, उसे बोला जाएगा vulnerable. Someone who is vulnerable is weak and without protection, with the result that they are easily hurt physically or emotionally, that is called vulnerable. Synonyms आप देख सकते हैं exposed, susceptible, unprotected, defenseless. Exposed, susceptible, unprotected और defenseless. Antonyms है safe, secure and vulnerable और guarded. इसके antonyms हैं vulnerable word के। Example आप देख सकते हैं, old people are particularly vulnerable members of our society, कि जो बूढ़े लोग होते हैं वो खासकर विशेष तौर पर कमज़ोर लोग हैं हमारी सोसाइटी के, बेहद दुर्बल नाजुक लोग होते हैं हमारी सोसाइटी के, हमारी समाज के। अगला हमारा शब्द है प्रोपेंसिटी।
प्रोपेंसिटी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। प्रोपेंसिटी का मतलब होता है किसी भी काम करने का एक, एक सहज प्रवृत्ति, एक सहज झुकाव होना किसी चीज़ की तरफ हमारा, या किसी काम करने का एक नेचुरल प्रोसेस होना, नेचुरल टेंडेंसी होना, झुकाव प्रवृत्ति या सहज प्रवृत्ति होना, उसे बोला जाएगा propensity. A propensity to do something और a propensity of something is a natural tendency to behave in a particular way, that is called propensity. Synonyms आप देख सकते हैं टेंडेंसी, प्रोक्लिविटी, इंक्लिनेशन और बायस। टेंडेंसी, प्रोक्लिविटी, इंक्लिनेशन और बायस। एंटोनिम्स आप देख सकते हैं अवर्शन, डिसलाइक, हेट और neutrality. Neutrality, aversion, aversion, dislike, hate और न्यूट्रलिटी, इसके एंटोनिम्स हैं प्रोपेंसिटी वर्ड के। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, Mister Butler has a propensity to put off decisions to the last minute. जो मिस्टर बटलर है, ये जो, ये जो मिस्टर बटलर हैं, इन्हें आदत है कि को-, कोई भी निर्णय, जो कोई भी इम्पोर्टेंट जो डिसीजंस होते हैं उन्हें अंतिम क्षण पर छोड़ने की, कि लास्ट टाइम, लास्ट मिनट पे भी वो डिसीजन, कोई भी निर्णय लेते हैं, उन्हें ऐसी आदत बन चुकी है, ऐसी उनकी प्रवृत्ति बन चुकी है। यहाँ से हमारा दूसरा एडिटोरियल शुरू होता है। दूसरे एडिटोरियल का हेडिंग आप देख ही रहे हैं, desert home on UAE United Arab Emirates as India's cricket venue. Desert home on UAE as India's cricket venue. तो अभी जो टी ट्वेंटी, अ, टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप होना है उसका वेन्यू हमारा, हमारा भारत देश था, परंतु अब हमारा इंडिया था, पर अब जो, अ, उसका वेन्यू है जो T twenty world cup, T twenty world cup खेला जाएगा वो अब यूएई में खेला जा सकता है। इस तरह की संभावनाएँ हैं, वो मतलब, अ, मोस्ट प्रोबेबली डेफिनेटली हो ही जाएगा। अब इसके बारे में बातें कही गई हैं तो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, क्योंकि, अ, कोरोना की जो सर्ज है, वेव है, वो मतलब काफ़ी केसेस हैं इंडिया में, हमारे देश में कोरोना के, तो उससे मतलब इस तरह से ऑर्गेनाइज नहीं करवाया जाएगा। जो, अ, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है इंडिया में, तो वो अब यूएई में करवाया जाएगा, जो टी ट्वेंटी अभी होना है वर्ल्ड कप। इसके बारे में दिया गया स्पोर्ट्स मोटिवेटेड एडिटोरियल है, तो पढ़ लीजिएगा, इसे भी इंपॉर्टेंट है। पहला जो वर्ड है इसका वो है इनेविटेबल। इनेविटेबल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इनेविटेबल का मतलब होता है ऐसी कोई बात या ऐसी कोई घटना जिससे बचा ना जा सके, जो होकर ही रहेगी, अनिवार्य होगी, जो अब अनिवार्य, अपरिहार्य, अवश्यंभावी, जिसे टाला ना जा, जिसे टाला ना जा सके, जिससे बचा ना जा सके, तो उसे बोला जाएगा inevitable. If something is inevitable, uh, it is certain to happen and cannot be prevented or avoided. That is called inevitable. Synonyms आप देख सकते हैं unavoidable, inescapable, cert-, certain, necessary. Antonyms है avoidable, evitable, preventable और unlikely. Example आप देख सकते हैं, with more cars on the road, traffic jams are inevitable. कि, अ, ज़्यादा कार रोड्स पे जो है वो ज़्यादा कार होने की वजह से जो ट्रैफिक जैम है उससे बचा नहीं जा सकता, वो लग, लग के ही रहेगा, मतलब लगना ही है ट्रैफिक जैम में, क्योंकि सड़कों पर कारों की संख्या बहुत ज़्यादा है। अगला हमारा शब्द है फ्रॉट। फ्रॉट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। फ्रॉट का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति या ऐसी कोई चीज़ जो कि अरुचिकर बातों से, अनप्लेजेंट जो ऐसी कोई चीज़ें हैं उससे भरी पड़ी हो, इस तरह से बातों से परिपूर्ण होना, उसे बोला जाएगा fraught. A situation fraught with danger और difficulty is called fraught. Synonyms आप देख सकते हैं टेंस, एंक्शियस, चार्ज्ड और स्ट्रेस्ड। टेंस, एंक्शियस, चार्ज्ड और स्ट्रेस्ड। एंटोनिम्स एम्प्टी, डिवॉइड, बैर और डेस्टिट्यूट। इसके एंटोनिम्स हैं फ्रॉट वर्ड के। एग्जाम्पल देख लीजिए, the earliest operations employing this technique were fraught with dangers. कि कोई टेक्निक, कोई पद्धति है वो जब उसको मतलब शुरू में वो लाई गई, उसको एम्प्लॉय किया गया, तो उस टेक्निक को लाने में जब वो उसे मतलब सुचारू रूप से चलाया गया शुरुआत में, अर्लीस्ट ऑपरेशंस जब चलाया गया उसे, तो उस बहुत बहुत क्या थी वो, बहुत अरुचिकर बातों से परिपूर्ण थी, बहुत खतरों भरी थी वो। इस तरह का जो टेक्निक थी वो कि शुरू शुरुआत में किस तरह से थी, अरुचिकर बातों से परिपूर्ण हम बोल सकते हैं या खतरों से वो भरी पड़ी थी। अगला हमारा शब्द है एम्बिवलेंट। एम्बिवलेंट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। एम्बिवलेंट वर्ड का मतलब होता है मतलब दुविधापूर्ण स्थिति में होना या मिक्सचर, मिक्स जो फीलिंग्स हैं, मिलीजुली भावनाओं से परिपूर्ण होना, या किसी चीज़ को लेकर अनसर्टेनिटी हो, दुविधा हो, डिसीजन हम ना ले पा रहे हैं, उस कंडीशन को बोला जाएगा ambivalent. If you say that someone is ambivalent about something, they seem to be uncertain whether they really want it और whether they really approve of it. That is called ambivalent. Synonyms आप देख सकते हैं uncertain, indecisive, undecided, equivocal. Uncertain, indecisive, undecided और इक्विवोकल। एंटोनिम्स है सर्टेन, डिसाइडेड, श्योर और कंक्लूसिव। सर्टेन, डिसाइडेड, श्योर और कंक्लूसिव, इसके एंटोनिम्स हैं एम्बिवलेंट वर्ड के। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, she remained ambivalent about her marriage, कि वो दुविधा में थी अपनी शादी के बारे में कि करनी है या नहीं करनी है, कुछ भी इस तरह की चीज़ें हैं, मतलब किस स्थिति में थी वो, दुविधा भरी पूर्ण स्थिति में थी। अगला हमारा शब्द है विंटेज। विंटेज वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। विंटेज का मतलब होता है, विंटेज का वैसे सिंपली सा मतलब होता है पुरानी पुरानी कारों से, या विंटेज का मतलब हम वाइन की सेंस में भी लेते हैं, मतलब ऐसी कोई चीज़ जो कि बहुत पुरानी भी हो, ओल्ड फैशन भी हो और अच्छी हो, टिकाऊ हो, उसे बोला जाएगा विंटेज। पुराना होना और बढ़िया होना क्वालिटी में, या पुरानी शराब या गाड़ी मैंने लिख दिया है यहाँ पे, देख लीजिए। Denoting something from the past of high quality, especially something representing the best of its kind, its kind, that is called vintage. Synonyms आप देख सकते हैं क्लासिक, एंटीक, ओल्ड और old, old fashioned. Classic, antique, old and old fashioned इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है न्यू, फ्रेश, मॉडर्न और करंट, इसके एंटोनिम्स है विंटेज वर्ड के। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, he is a vintage artist, कि वो क्या है, बहुत पुराना जो है वो बहुत बढ़िया, बहुत पुराना वो क्या है, आर्टिस्ट है।
अगला हमारा शब्द है जोस्ट, और ये न्यू वर्ड है, ध्यान रखिएगा। जोस्ट वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। जोस्ट का मतलब होता है अपने आप को सही साबित करने के लिए, मतलब बेस्ट साबित करने के लिए, बेस्ट प्रूव करने के लिए, उत्कृष्ट साबित करने के लिए किसी के साथ किसी तरह का कोई मुकाबला करना, कोई मतलब फाइट करना, बैटल या लड़ना किसी चीज़ को, मतलब अपने आप को, अ, मतलब बेस्ट साबित करने के लिए उसे बोला जाएगा जॉस्ट, या कंपटीशन करना, कम्पीट करना किसी के साथ। When two or more people or organizations joust and they compete to see who is better, that is called joust. Joust. Joust के सिनोनिम्स देख लीजिए, टूर्नामेंट, फाइट, बैटल और कॉम्बैट। इसके एंटोनिम्स है अकॉर्ड, हार्मनी, पीस और कॉनकॉर्ड। अकॉर्ड, हार्मनी, पीस और कॉनकॉर्ड, इसके एंटोनिम्स हैं जॉस्ट वर्ड के। एग्जाम्पल देख लीजिए, lawyers for the two parties joust in the court room. कि कोर्ट रूम में जो लॉयर्स हैं, आपने देखा ही होगा फिल्मों में अक्सर देखा होगा आपने, जो कोर्ट रूम में जो दोनों लॉयर्स होते हैं दोनों पार्टियों के, वो आपस में क्या बहसबाजी करते हैं, मतलब अपने क्लाइंट को निर्दोष साबित करने के लिए, मतलब स्वयं को वो कि, आ, हम गलत नहीं हैं, अपने आप को आज बेस्ट साबित करने के लिए क्या करते हैं, वो दलीलें देते हैं। अगला हमारा शब्द है टर्फ, और ये टर्फ वर्ड आज के the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द है। टर्फ का मतलब होता है घास का मैदान। तो यहाँ बात कही गई जो क्रिकेट का मैदान होता है उसकी बात कही गई यहाँ पे, उसको बोला गया है टर्फ। तो घास के मैदान को बोला जाएगा turf. A piece of short thick grass and the layer of soil underneath it, that is called turf. Synonyms आप देख सकते हैं ग्रास, ग्रीन वार्ड, एरिया और लॉन। ग्रास, ग्रीन वार्ड, एरिया और लॉन। एंटोनिम्स है स्काई, हाउस, लॉज और नो प्लेस। एंटोनिम्स है इसके टर्फ वर्ड के। एग्जाम्पल आप देख लीजिए, they walked across the springy turf, कि वो स्प्रिंगी टर्फ जो घास इस तरह से झल, झल, झल्लरदार जो घास थी, स्प्रिंगी का मतलब जो झालरदार जो घास थी, वो उस मैदान से पार चले गए। तो आई होप आपको आज की वोकैबुलरी, um, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, थोड़ा सा कुछ सीखा होगा आपने वोकैबुलरी से। आपका किसी तरह का भी कोई सजेशन है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा। आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और हो सके तो आप साथ में बेल आइकन प्रेस भी कर दीजिएगा, जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करता हूँ यूट्यूब पे तो उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहा करेगा। और प्लीज़ अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अच्छी ना लगे तो डिसलाइक आप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.